नमस्कार, स्वागत है आप सबका DD Arunprabha पर। जबकि दुनिया अब तक खोजे गए सबसे डरावने वायरसों में से एक कोविड 19 से जूझ रहे हैं, हम उन बीमारियों के बारे में नहीं भूलना चाहिए जिन्होंने दुनिया भर में लाखों लोगों के जीवन का दावा किया है। मलेरिया मच्छरों द्वारा फैला हुआ सबसे घातक वायरस में से एक है और यह सबसे आम से आम बीमारी में से एक है। विश्व मलेरिया दिवस प्रतिवर्ष 25 अप्रैल को मनाया जाता है। यूनिसेफ द्वारा इस दिन को मनाने का उद्देश्य मलेरिया जैसे खतरनाक रोग पर जनता का ध्यान केंद्रित करना है, जिससे हर साल लाखों लोग मरते हैं। इस साल की थीम है time to deliver zero malaria, invest, innovate and implement. इसी दिवस के बारे में और जानकारी देने के लिए हमारे स्टूडियो में मौजूद है डॉक्टर टुमगे लोई, जो है पब्लिक हेल्थ स्पेशलिस्ट। हम स्वागत करते हैं आपको इस हमारे स्टूडियो पे। World Malaria Day के बारे में जानकारी देने के लिए सबसे पहले हम जानना चाहेंगे कि मलेरिया क्या है और ये कैसे फैलते हैं।
देखिए, मलेरिया एक वेक्टर बॉर्न डिजीज़ है। सो अगर हम इसको हिंदी में कहना चाहें तो ये एक एक इंसेक्ट या एक कीड़ा से एक इंसान से दूसरे इंसान तक वो बीमारी को फैलाया जाता है। सो ये एक वेक्टर बॉर्न डिजीज़ है। तो इनका नाम मलेरिया इसलिए पड़ा पड़ा क्योंकि ज़माने में, पुराने ज़माने में जब लोग युद्ध के लिए बड़े बड़े आर्मी को ले जाते थे तो उनको एक कीचड़ या स्वैम्पी एरिया से जाना पड़ता था, तो इन लोगों को बीमारी हो जाता था। तो उनको लगा कि ये बीमारी हवा से फैलता है, खराब हवा से, तो उसको बैड एयर या मेल एरिया या मलेरिया वो नाम से होके ये प्रसिद्ध हुआ और इसको मलेरिया कहने लगा। लेकिन बाद में इंडिया में ही डॉक्टर रोनाल्ड रोस एक डॉक्टर थे, वो चेन्नई में पहले जो मद्रास है वहाँ पे उन्हें पता चला कि ये मच्छर द्वारा फैला जाता है। तो वही मैं कहना चाहूँगा कि ये एक बीमारी है जो एक दूस-, एक इंसान से दूसरे इंसान को थ्रू मच्छर, थ्रू फीमेल एनोफिलिस मस्कीटो फैलता है।
जी, रिपोर्ट्स के मुताबिक ये मलेरिया जो बीमार है, इसके जो पहला जो लक्षण होता है, अगर इसे हम ट्रीट नहीं किया करेंगे तो फिर ये बहुत ही डेंजर हो जाता है। ऐसा क्या सही है? क्या ये इसके लक्षण क्या होते हैं मलेरिया का?
मलेरिया बेसिकली किसी को भी हो तो सबसे पहले उनको बुखार होगा। तो क्लासिकली जो बुखार का सिस्टम था वो अभी because इतना ज़्यादा दवाई आ गया है तो that olden system is not seen. वो जो क्लासिकल जो फीवर होता था, कोल्ड फेस, चिल फेस और स्वेटिंग फेस, वो बंद हो गया है। पर बुखार इसका सबसे महत्वपूर्ण एक लक्षण रहेगा। इसके अलावा अगर मैं कहना चाहूँ तो अदर देन फीवर इसको आपका शरीर में दर्द होगा, हड्डी घुटनों जॉइंट्स में पेन रहेगा, फिर उसको चक्कर आ सकता है, कमजोरी हो सकता है। तो मैंने वैसे बताया भी था कि इसको स्वेटिंग भी रहेगा।
जी।
तो ये इनके लक्षण रहेंगे।
जी। आ, ये इस मलेरिया का ट्रीटमेंट क्या है? हम आ, क्या ये वैक्सीन जो है, मलेरिया का वैक्सीन जो है, आ, वो क्या सही है कि मलेरिया का वैक्सीन भी है अभी?
मैं वैक्सीन में जाने से पहले मैं ट्रीटमेंट पे थोड़ा बात करना चाहूँगा कि जो जो मलेरिया है इसका ट्रीटमेंट कई सालों से चल रहा है।
जी।
क्लोरोक्विन था, क्विनिन था, तो पर ये जो ट्रीटमेंट है because of wrong dosage या पेशेंट के नहीं लेने के कारण या संपूर्ण तरीका से नहीं लेने के कारण बहुत बार इनका रेसिस्टेंस आ गया है। और ये रेसिस्टेंस आने के कारण क्या हुआ कि सरकार को या साइंटिस्ट को नया से नया दवाई ढूंढने का ज़रूरत पड़ा है। तो जिस ज़माने में, पहले ज़माने में हम जब छोटे थे, वो दवाई अभी नहीं चलता है। So right now what is working is chloroquine, primaquine and artemisinin combination therapy. तो मैं इसको बताते हुए थोड़ा विस्तारपूर्वक छूना चाहूँगा। बेसिकली हमारे यहाँ अरुणाचल में दो प्रकार के मलेरिया हैं, प्लास्मोडियम वाइवेक्स मलेरिया और Plasmodium falciparum malaria. So vivax malaria ज़्यादा है, तो इस वाइवेक्स मलेरिया को क्लोरोक्विन का ट्रीटमेंट देते हैं और प्लस फोर्टीन डेज़ का प्राइमाक्विन का ट्रीटमेंट है। तो श्रोतागण को मैं ये बताना चाहूँगा कि ये ट्रीटमेंट is for fourteen days. तो ये फोर्टीन डेज़ को आप लोग लगता है कि हम तो ठीक हो गए, हम क्यों खाएं, पर ये बहुत ज़रूरी है कि अगर ये फोर्टीन डेज़ का प्राइमाक्विन ट्रीटमेंट आप नहीं खाते हैं तो ये वाइवेक्स मलेरिया वापस आपके लीवर में जाएगा, वहाँ वो थोड़ा आराम करेगा, विश्राम करेगा, फिर से पनप के दोबारा वो निकल जाएगा। तो इसलिए फोर्टीन डेज़ का ट्रीटमेंट करना बहुत ज़रूरी है वाइवेक्स मलेरिया के लिए। फैल्सीपैरम मलेरिया के लिए हमारे पास आर्टीमिसिनिन कम्बिनेशन थेरापी है। ये जस्ट थ्री डेज़ का कोर्स है, प्लस सेकेंड डे में प्राइमाक्विन एक बार देते हैं, तो इसमें पेशेंट को बड़ा बहुत लाभदायक होता है। आ, अभी इसमें मैं और एक बात एक कहना चाहूँगा कि अभी तो मलेरिया केस बहुत कम हो गया है, पर जब अरुणाचल में भी काफ़ी केस थे तो डॉक्टरों का एक सिस्टम रहता था कि इंजेक्शन दे देना, तो वो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा वो कानूनी, it is an offence if you give monotherapy, मतलब आप जस्ट इंजेक्शन सिर्फ दोगे तो वो मना है, आप इंजेक्शन के साथ ये ए सी टी एल ट्रीटमेंट भी करना होगा। तो ये है। फिर मैं अभी वैक्सीनेशन पे आना चाहूँगा। बहुत रिसर्च किया है और करने के बाद कुछ वैक्सीन्स पे ज़ीरो इन हुआ है, पर it is not established in India, अभी तक शुरू नहीं हुआ है। और अभी जो हालत इंडिया में चल रहा है या अरुणाचल में भी चल रहा है, प्रोबेबली ये हमें ज़रूरत नहीं पड़ेगा। हम तो ये आशा करते हैं कि ज़रूरत नहीं पड़ेगा।
जी। जी। आ, आपने पहले जैसा कहा कि पहले मलेरिया ऐसे नहीं हुआ करता था, अभी ऐसा है, क्या ये हम मान मान सकते हैं कि मलेरिया का जो अभी अ, जो अभी जितने खतरनाक हो चुके हैं, डेंजरस है क्या मलेरिया अभी पहले से ज़्यादा?
मलेरिया पहले भी डेंजरस था, आज भी डेंजरस है। पहले भी किसी का जान ले सकता था, आज भी जानलेवा है। बस ये है कि जितना मात्रा में लोगों को बीमारी होता था वो कम हो गया, क्योंकि पहले अस्पताल भर भर के पेशेंट आते थे, but because of implementation of various programs by the government वो कम हो गया।
जी। जी।
पहले सौ हज़ार लोग अस्पताल में भर्ती रहता, आज दो लोग भर्ती होते हैं। इसलिए लगता है कि वो उसका जो खतरनाक है वो नहीं रहा, ऐसा नहीं है, आज भी खतरनाक है वो।
जी, इस मलेरिया के लिए जो प्रिवेंटिव मेजर्स है वो वो क्या-क्या हैं?
प्रिवेंटिव मेजर्स तो सबसे पहले अपने घर से शुरू होता है। हमें मालूम करना है कि ये हमने हमें तो पता ही है कि मच्छर से फैलता है, तो मच्छर काटने के बाद घर के अंदर रहता है वो। आपको काटता क्यों है? स्पेशली मलेरिया का जो मच्छर है वो आपको सूरज ढलने के बाद और सूरज उगने तक, डस्क टू डॉन, बस उसी समय काटता है। बाकी के दिन में जो भी मच्छर काटता है वो आपको या तो जापानीज एनकेफेलाइटिस का या डेंगू का या चिकनगुनिया का उनका मच्छर है। आपको सूरज ढलने के बाद से सूरज उगने तक जो काटता है वो मलेरिया का है। कहने का मतलब ये है कि अगर आप शाम को फुल स्लीव्स लगा के बैठते हैं या आप मान लो मच्छरदानी के अंदर बैठते हैं तो आपको ये मलेरिया होने का चांस बहुत ही कम है, नंबर वन। नंबर टू है कि काटने के बाद इसको थोड़ा देर घर के अंदर विश्राम करना होता है। अगर यहाँ पे डीडीटी का छिड़काव करते हैं या वाल एकदम क्लीन रखते हैं तो मच्छर वहाँ नहीं बैठेगा, तो उसको कहीं ना कहीं उसको जाना होगा तो वो बाहर चला जाएगा। तीसरा ये ऐसा जो हम हमारे इंसान का खून लिया है उसे पचाने के बाद उसको उसका अंडा देना होता है। उसको अंडे देने के लिए पानी चाहिए, स्टैगनेंट वाटर। वो अगर स्टैगनेंट वाटर हमने अपने तरीके से जो भी सोर्सेस है उसको हमने निकाल दिया, पानी को हमने ठहरने नहीं दिया, तो ये प्रिवेंशन का बहुत, ये दोनों से काफ़ी सही हो जाता है।
जी, आप कहना चाहते हैं कि जो सराउंडिंग्स है उसे साफ़ रखने से मलेरिया भी कम चांसेस कम होता है उस पर।
करेक्ट।
जी, अ, हम जानना चाहेंगे कि अरुणाचल पे सिनेरियो कैसा है मलेरिया का, मलेरिया मलेरिया को लेकर, मलेरिया का डाटा कैसे?
जैसे मैंने पहले बताया कि मुझे भी याद है बचपन में जब मैं अस्पताल गया करता था तो पेशेंट तो आपका वार्ड तो छोड़ दो, कॉरिडोर तक भी पेशेंट आ जाता था मलेरिया के लिए, जून जुलाई के।
जी। मलेरिया के लिए।
हमें तो मलेरिया पता नहीं था, पर वो रहते थे लोग ऐसे बुखार होके। तो देखते देखते आज गया कि आपको अभी एक साल पहले तो आपका बस आठ केस था, only eight case of malaria in Arunachal Pradesh. So ये लेवल तक आ गया है। So thirty thousand forty thousand cases per year हुआ करता था। सो टू थाउजेंड फिफ्टीन सिक्सटीन में आपका थ्री थाउजेंड केसेस था, फिर वो घटते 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 अभी थ्री थाउजेंड से आपका आया पंद्रह पंद्रह सौ, फिर आपका छः छः सौ आया, ऐसा करके twenty three twenty four cases था आपका ये कोविड के समय में। फिर अभी नाइनटीन ट्वेंटी में ट्वेंटी ट्वेंटी वन ट्वेंटी टू में एट केसेस, पिछले साल थोड़ा सा हल्का सा बढ़ गया, मतलब ट्वेंटी टू को बढ़ गया थोड़ा सा हल्का से, एटीन केसेस, वन एट केसेस, फिर भी वो बहुत कम कम है।
जी।
ये है अपना सिचुएशन अरुणाचल प्रदेश में।
जी, जी, आपने पहले जो कहा था कि मलेरिया के जो दो टाइप्स होते हैं, एक जो है अरुणाचल में ज़्यादा केसेस हैं, उसके बारे में थोड़ा विस्तार से बता सकते हैं कि ये कैसे फैलता है, क्या है ये?
मैंने तो जो बताया था plasmodium falciparum, sorry plasmodium vivax.
जी।
तो वाइवैक्स जो मलेरिया है अगर किसी इलाका में बहुत ज़्यादा है, इससे डायरेक्टली साबित होता है कि वहाँ के लोग केयर नहीं कर रहे हैं, बिकॉज़ मैंने जो बताया था कि वाइवैक्स मलेरिया आपके खून में जाके, आपके लीवर में जाके दोबारा सोने चला जाता है वहाँ। इसका नाम ही हिप्नोटिक मलेरिया, वहाँ जाके वो हिप्नोटाइज होकर सो जाता है कुछ समय के लिए। तो अगर ये मलेरिया इस किसी जगह में ज़्यादा है, it is a proof that the people of that area are not taking care of themselves. जो दवाई दे रहा है उस दवाई का सही तरीके से उसका वो आ, उसको दवाई ना ले रहे हैं। तो ये है वाइवैक्स मलेरिया। इसका मैं बताना चाहूँगा अगर विस्तारपूर्वक से, तो वो जैसे मच्छर हमें काट देता है तो काटने के साथ साथ वो लीवर में चला जाता है। लीवर में जाके कुछ एक हफ्ता रहने के बाद फिर खून में आता है, खून से फिर वापस वो शरीर में घूमने लगता है और लीवर में वापस चला जाता है। लेकिन लीवर में जाने से पहले अगर ये दवाई हमने रोक दिया, दवाई दे के रोक दिया, तो वो वहाँ नहीं जाएगा, क्योंकि नहीं, लोग सही ढंग से नहीं लेते हैं, इसलिए वो चक्कर काटते रहते हैं और दूसरे लोगों को भी फैलने का चांस ज़्यादा है।
फैलते रहता है। जी जी।
ये
अ, इस 25 अप्रैल को हमारा जो World Malaria Day है, हम जानना चाहेंगे कि हम World Malaria Day सेलिब्रेट क्यों करते हैं। जैसे हमने कहा कि जागरूकता फैलाने के लिए, और भी कई सारे रीजंस होंगे। इस, अ, यहाँ, अ, इस साल का थीम जो है time to deliver zero malaria, invest, innovate and implement है। इसके बारे में आप थोड़ा विस्तार से बता दीजिए।
तकरीबन आज से 10-15 साल पहले ये World Malaria Day का जो सिस्टम है वो लागू हुआ था, अराउंड 2007-8 के आसपास में लागू हुआ था। डब्ल्यू एच ओ ने डिक्लेयर किया था।
जी।
तो वो डिक्लेयर करने का मकसद ही यही था that if you don't touch something for a very long time, people tend to forget. तो ये World Malaria Day को हमने इसलिए सेलिब्रेट करना है क्योंकि लोगों पे हमें दोबारा ये जागरूकता लाना है कि भैया देखो अभी समय आ गया है। और ये 25 तारीख जो अप्रैल का है, ये चुनने का भी एक मकसद है। Twenty fifth of April when we say is the time when the monsoon season is about to come in Arunachal Pradesh और इन इंडिया फॉर से। तो when the monsoon season comes तो पानी वैसे बढ़ जाता है, तो मच्छर वैसे अंडा देने लगता है, फिर बढ़ जाता है। तो वो चीज़ को रोकने के लिए, एक जागरूकता फैलाने के लिए 25 अप्रैल का दिन पकड़ा गया है। ये अगर पूछा जाए ये दिन क्यों पकड़ा है, और अगर हम मान्यता क्यों है, तो आपने आपका जो ये साल का जो थीम है उसमें भी देखिए, इनोवेट, इन्वेस्ट एंड इम्प्लीमेंट।
जी।
तो ये लोगों को बताने के लिए, लोगों को समझाने के लिए कि हमें अभी भी ज़रूरत है कि अभी देखिए जैसे मलेरिया दो साल पहले आठ केस था, अभी अठारह केस है। तो ये चीज़ को लेके कई लोगों के दिमाग में ये आता है कि मलेरिया तो it is not important any more, who cares about it. तो ये चीज़ नहीं होना चाहिए। उसके लिए हमें ये बार बार लोगों पे जाके ये सब समझाना है, सिखाना है, इसलिए ये दिन हम मना मनाते हैं।
जी, आपने जैसे कहा कि बार-बार जाके लोगों को बताना पड़ेगा, सिखाना पड़ेगा, कैसे हम करेंगे ये जो जागरूकता है, अवेयरनेस कैसे करेंगे मलेरिया को लेकर?
आज आपके माध्यम से हम बैठने का मौका मिला है तो ये एक माध्यम है। इसके अलावा हम कई रेडियो जिंगल चलाते हैं, हम कई अखबारों में भी न्यूज़ पेपर या आर्टिकल्स डालते हैं, हम कई कागज़ वगैरह छापते हैं। हमारे बहुत सारे एटलीस्ट टू थाउजेंड हमारे कर्मचारी हैं, तो वो गांव-गांव में जाके समझाते बुझाते हैं लोगों को। गांव के आशा बहन है, उनके द्वारा भी हम ये सब काम कराते हैं।
जी, आपने जैसे अभी अपने ही जो ड्यूटीज़ है उसके बारे में जैसे कहा है, हम जानना चाहेंगे कि इस मलेरिया के फील्ड में कुछ अचीवमेंट्स है क्या अरुणाचल प्रदेश में?
कई सारे अचीवमेंट्स हैं, पर मैं तो सबसे पहले टिप्पणी करना चाहूँगा कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने हमारे अरुणाचल प्रदेश के इस काम को उन्होंने रिकॉग्नाइज़ किया है। We migrated from class three to class one. मैं कहना चाहूँ तो कैटेगरी थ्री टू कैटेगरी वन। तो कैटेगरी थ्री बहुत एक रिस्क एरिया होता है कि वहाँ सैकड़ों मलेरिया हो रहा है, हर हर डिस्ट्रिक्ट में मलेरिया है।
जी।
तो वो स्टेज से हमने फटाफट कुछ ही सालों में हमने कैटेगरी वन में आ गया। मतलब कि आपके स्टेट में बस दस या बीस ही मलेरिया केस हैं। तो उस हद तक लाने के लिए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने रिकॉग्नाइज़ किया और आ, हमारे जो हेल्थ मिनिस्टर है उसके थ्रू हम हम हमें पुरस्कृत किया। तो ये एक अचीवमेंट है। उसके अलावा आ, हमारे स्टेट में पिछले पाँच छः साल से मलेरिया के कारण एक भी डेथ नहीं हुआ है। आखिरी डेथ 2017 को हुआ था, तो उसमें भी कुछ टीबी का भी कुछ दूसरा बीमारी का भी कुछ में लगाव था, फिर भी आ, वो उसमें मलेरिया भी था बोल के वो मलेरिया डेथ है। तो ऐसे कुछ छः सात साल से एक ही डेथ नहीं हुआ है। जैसे मैंने पहले भी बताया, हमारा जो केस है मलेरिया केसेस हज़ार हज़ारों में से लेके अब बस दस आठ के वो में आ गया है। और हमने अभी हमारे स्टेट्स में कम से कम फिफ्टीन डिस्ट्रिक्ट्स है जो मलेरिया फ्री के लिए डिक्लेरेशन के लिए एलिजिबल है। When I say malaria free state और डिस्ट्रिक्ट, वो नहीं है कि उसमें एक साल के लिए मलेरिया नहीं हुआ, ये नहीं है। उस डिस्ट्रिक्ट में पिछले तीन साल से मलेरिया नहीं हुआ, तब वो मलेरिया फ्री डिस्ट्रिक्ट घोषित करने के लिए एलिजिबल है।
वाह।
ऐसे हमारे कम से कम पंद्रह डिस्ट्रिक्ट है। तो सोचिए ट्वेंटी फाइव डिस्ट्रिक्ट में से पंद्रह डिस्ट्रिक्ट हो पाना ये बहुत बड़ा अचीवमेंट है।
हम्म।
इसके अलावा हमने हमारे कई आ, नदी नालों में हमने लार्वीवोरस फिश हमने लगा के रखे हैं। सो ये मच्छर का जो अंडा या उसका जो बच्चा होता है उसको खा लेता है। तो ऐसे ऐसे हमारे अचीवमेंट्स हैं।
जी, बहुत अच्छी खबर आपने बताया है। इस 25 अप्रैल को जो World Malaria Day मन, मना रहे हैं, इस पे हम जानना चाहेंगे कि अरुणाचल कैसे सेलिब्रेट कर रहे हैं, कैसे ऑब्जर्व कर रहे हैं ये World Malaria Day को।
मलेरिया तभी कम होगा जब हम गांव-गांव तक जाएंगे। तो गांव तक जाने का अपना माध्यम है, हमारे आशा बहन है, हमारे एम पी डब्ल्यू, हमारे आर एफ डब्ल्यू, हमारे, अ, एम एस आई, ये सब मलेरिया टेक्नीशियंस, मलेरिया वर्कर्स है, एम टी एस है, ये सब मलेरिया के वर्कर्स है।
जी।
तो इन्हें हमने पहले से निरीक्षित, अ, नि-, अ, एडवाइस करके रखा हुआ है कि इस दिन को आपको क्या करना है। तो गांव-गांव में तो जाना ही जाना है, जाएंगे, हर जितना भी हो सकेगा लोगों को हम बताएंगे। स्पेशली एक दो डिस्ट्रिक्ट है जहाँ पे अभी भी मलेरिया होता है, वहाँ पे और भी इनका इवन इन मोर स्केल हम ये काम करेंगे। So we will have to inform them, because आपने जितना भी कोशिश करें, आ, जब तक आप फेस टू फेस बात नहीं करेंगे ये को लोगों को समझ में नहीं आता।
हम्म।
तो ये हमें करना है। इसके अलावा हमारे जितने भी ये कार्यकर्ता है वो सोर्स रिडक्शन पे जहाँ पे मलेरिया का मच्छर अंडा दे सकता है उसको कम कराने में कोशिश करेंगे। या जैसे हमने कहा लार्विवोरस फिशेस, गाम्बूसिया अफिनिस और पोइसिलिया रेटिकुलाटा, ये दो मछलियाँ हैं हमारे पास किमिन में और नामसाई में अवेलेबल है। यहाँ से आके नदी नालों में डाला जा सकता है। तो ये काम भी वो करेंगे। बच्चों को हम ड्राइंग पेंटिंग कराएंगे। तो बच्चों को पकड़ने का ये रहता है कि उन्हें कुछ भी समझा दे वो माँ पिताजी को जाके बता देता है, तो एक तरह से वो, उसे पता चल जाता है। प्लस वो फ्यूचर के लिए उसे याद रहता है कि हमें किसी अंकल ने आके सिखाया था, ये हमारे लाभदायक है। तो ये सब कुछ तरीका है जिससे हम अपना कर ये मलेरिया डे मनाएंगे।
जी, आप स्कूल्स में भी ये, ये डे को मना रहे हैं।
बिल्कुल करेंगे, बिल्कुल करेंगे।
और जो आपने जो कहा था कि जो डिस्ट्रिक्ट्स फ्री हो गए हैं अब मलेरिया से, वो डिस्ट्रिक्ट में भी आप जा रहे हैं या फिर अलग डिस्ट्रिक्ट्स पे भी करें?
हम जाएंगे, बिल्कुल जाएंगे, उस डिस्ट्रिक्ट में भी जाएंगे। आ, मैं ये भी कहना चाहता था कि जो जो मलेरिया फ्री डिस्ट्रिक्ट है उस डिस्ट्रिक्ट के लिए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने कुछ अवार्ड रखा हुआ है, बस वो प्रोसेस चल रहा है। When this process is done it will be awarded.
ji.
तो आ, एक नेशनल या एटलीस्ट स्टेट लेवल एक फंक्शन होगा जिसमें अवार्डिंग दिया जाएगा। तो हाँ, तो जहाँ जहाँ पे मलेरिया नहीं है वहाँ पे भी जाना ज़रूरी है। जैसे मैंने शुरू में बताया था, अगर हम नहीं जाएंगे तो भूल जाएंगे, इसलिए जाना ज़रूरी है।
जी। जी, आ, लास्टली आप कुछ कहना चाहेंगे या कुछ टिप्स देना चाहेंगे, कुछ मैसेज देना चाहोगे आप व्यूअर्स लोगों को इस मलेरिया डे पर?
मैं आ, इस पे आने के लिए एक हल्का से एक कहानी चुना चाहूँगा।
ज़रूर।
हमारा मलेरिया प्रोग्राम बहुत पहले इंडिया में 1947 के आसपास शुरू हुआ था और जब अरुणाचल तक आया तो ऐसा एक समय था जब यहाँ जो डीडीटी वाले घर घर में घुसते थे उनको बहुत पुरस्कृत किया जाता था, उसके लिए मुर्गी काटा जाता था।
हम्म।
इतना बड़ा उसको अंडरस्टैंडिंग होके मलेरिया बहुत कमती हुआ, not in only in India but in, in Arunachal but in India also. तो ऐसा होते होते क्या हुआ कि 62 के आसपास, सिक्सटीज़ के आसपास वापस बढ़ने लगा। वो वापस बढ़ने का कारण यही था कि जो सरकारी लोग हैं और जो पब्लिक लोग हैं, इन लोग दे स्टार्टेड हैविंग कंप्लेसेंसी।
कंप्लेसेंसी अगर मैं हिंदी में करना चाहूँ तो इनका जो अटेंशन है मलेरिया के जो इम्पोर्टेंस है वो उनके इनके लिए कम होना शुरू हुआ। वो कम होने का कारण वो मलेरिया फिर से वो तो इट्स ए नेचुरल थिंग, वो बढ़ने लग गया।
पर इम्पोर्टेंस क्यों देना चाहें, चाहेंगे हम इस मलेरिया को लेकर?
अगर आप इम्पोर्टेंस नहीं देंगे तो people will die, people will have disease. लोग मरना तो कम है, लेकिन किसी को मलेरिया होता है तो उसका पाँच दिन का ड्यूटी से एब्सेंट होना एकदम पक्का है। तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के लिए, उस फैमिली के लिए जिसका रोजी रोटी हर दिन का काम से होता है, उसके लिए एक बहुत परेशानी की बात है। तो हमें ये भूलना नहीं चाहिए कि मलेरिया इंपॉर्टेंट है। We have to work for it, we have to work for the elimination. इसमें मैं बताना चाहूँगा कि Government of India is planning to gain the certificate of malaria elimination from WHO in 2030, which means by 2027 India will have no malaria cases, free from malaria.
तो free, free from malaria का।
That is India का टारगेट। अरुणाचल का टारगेट 2025 है। हमारे पास समय बहुत कम है। आ, ये कुछ ही एक दो साल में ऐसा होना चाहिए कि हमारे पास कोई मलेरिया केस नहीं है, तब जाके हमें वो सर्टिफिकेट मिलेगा।
तो आपको लगता है कि इस, ये दो साल में मलेरिया फ्री हो जाएंगे अरुणाचल प्रदेश?
बिल्कुल हो जाएगा। मैं जैसे आपको कहानी बताया, दो तीन हज़ार पच्चीस हज़ार केसेस से पिछले साल बस अठारह केसेस हुआ, तो ये बिल्कुल मुमकिन है। पर मेरा जो व्यूअर्स को सजेशन था उसको देते हुए मैं कहना चाहूँगा कि हमें भूलना नहीं चाहिए। दूसरा बात है कि ये चीज़ आपके सहारे के बिना होगा नहीं। सरकार जितने पैसा डाले, सरकार जितना प्रोग्राम निकालते रहे, लेकिन जब तक आप, आपका सहारा हमें ना मिले, आप समझ में ना आए कि ये आपके थ्रू ही होगा, ये हम एलिमिनेट नहीं कर पाएंगे।
जी, थैंक यू सो मच। इसी को लेकर अ, हम कहना चाहेंगे कि विश्व मलेरिया दिवस का मुख्य उद्देश्य मलेरिया से लोगों को जागरूकता और अ, उनकी जान की रक्षा करना है। इसी को लेकर अ, हम यही समाप्त करते हैं। Thank you so much, thank you for joining to our studio.